कृपया इस चैप्टर भर शांति बनाए रखें। अगला चैप्टर से क्लास कंटिन्यू करें। एक चैप्टर का दूसरे चैप्टर से कोई लेना देना नहीं है। जिस चैप्टर से पकड़िएगा उसी चैप्टर पे आपके आके आपका क्लास खत्म हो जाएगा। चैप्टर नंबर छह। कहाँ तक हुआ है चला? डेप्थ माइक्रोमीटर हो गया था। स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर होना था क्या? हाँ? डेप्थ माइक्रोमीटर हो गया था रे चला। यहीं से पढ़ना था। कोई बात नहीं, यहीं से पढ़ लेंगे। हमको तो याद है कि हो गया था। हो गया था ना? अच्छा कोई बात नहीं, यहीं से शुरू करते हैं। डेप्थ माइक्रोमीटर कहता है डेप्थ माइक्रोमीटर की अगर हम बात करें, चला इसमें हेड के पास यहाँ पर एक बेस होता है। क्या होता है चला? ये मेजरिंग रॉड है। इसमें और अधिक नाप लेने के लिए हम लोग एक्सटेंशन रॉड लगाते हैं। क्या लगाते हैं? एक्सटेंशन रॉड लगाते हैं। ये आपका डेटम लाइन है और ये स्लीव है और ये थिम्बल है। बोलो ना ऐसे नापते हैं। देखो, ये जैसे नाप रहा है ना, इसको घुमाते हैं तो ये रॉड नीचे आता है और यहाँ पर हम लोग रीडिंग देखते हैं। ये लॉकनट है। कहते हैं इसका प्रयोग किसी ग्रूव की क्या नापने के, ग्रूव मतलब होता है खांचा, ग्रूव मतलब ग्रूव की गहराई मापने के लिए किया जाता है। इस देखो ये गहराई नाप रहा है ना, यहाँ भी गहराई नाप रहा है ना। कहता है इसमें माइक्रोमीटर की भांति ग्रेजुएशन बैरल और थिम्बल कार्य करता है। देखो ये बैरल है और ये क्या है, थिम्बल कार्य करता है जैसे माइक्रोमीटर में करता है। अंतर सिर्फ इतना है कि थिम्बल और स्लीव की ग्रेजुएशन आउटसाइड माइक्रोमीटर की अपेक्षा किस दिशा में होती है, विपरीत। अगर इसमें जीरो वन टू ऐसे होता है तो इसमें जो है इसमें उल्टा होता है, पचास से शुरू होता है, पचास उनचास अड़तालीस इत्यादि। डेप्थ माइक्रोमीटर का रेंज कितना से कितना, या 25 एमएम होता है। इससे अधिक गहरे माप लेने के लिए इसके साथ क्या लगाते हैं, इसका भी अल्पतमांक कितना एमएम, माइक्रोमीटर है तो अल्पतमांक zero point zero zero one, zero point zero one M M. Screw thread micrometer देखिए रहे हो, स्क्रू जानते हो ना, जकरा में गुना कटा हुआ हो, जिसमें क्या कटा हुआ हो, तो देखिए यहां पर ये गुना कटा हुआ है, इसको हम लोग कहते हैं स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर। ये स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर है जिसमें गुना को हम लोग नापते हैं।
ये ऐसे नापते हैं। इसमें ये जो ये जो एनविल होता है चला, ये ऐसा भी आकार का होता है। किस आकार का होता है? कहता है इस, ये आउटसाइड व्यास नापता है कि इनसाइड? इसको भी हम लोग आउटसाइड माइक्रोमीटर कहते हैं कि भांति माइक्रोमीटर। यह एक आउटसाइड माइक्रोमीटर की भांति ही माइक्रोमीटर है। इसके स्पिंडल का सिरा फ्लैट ना होकर के किस आकार, ये जो स्पिंडल है, ये चला स्पिंडल है, ये एनविल है, जो फिक्स रहता है उसको क्या कहते हैं? एनविल। आज जो इधर उधर करता है वो स्पिंडल। तो चला इसका जो स्पिंडल का जो सिरा होता है ये फ्लैट है इसे आकि शंकु के आकार का है। इसके स्पिंडल का सिरा फ्लैट ना होकर किस आकार का होता है? शंकु के आकार का होता है। इसके फिक्स एनविल में देखो ये फिक्स एनविल है ये, तो देखो तो भी आकार का कटा हुआ है। अरे यहाँ ये ऐसे देखो ये भी आकार का कटा हुआ है, कहता है इसके फिक्स एनविल में मतलब यहाँ भी ग्रूव होता है। कौन ग्रूव होता है चला? इसके द्वारा थ्रेड की गहराई या पिच डायमीटर मापा जाता है। कोई भी जो हम लोग इसमें थ्रेड कितना गहरा है या इसका पिच डायमीटर कितना है उसको हम लोग इसके द्वारा नापते हैं। फिर कहता है चला मीट्रिक चूड़ियां का पिच डायमीटर निकालने के लिए एनविल का भी तथा स्पिंडल का कोण कितना डिग्री होता है? है ही जो एंगल होता है ये कितना डिग्री होता है? साठ डिग्री। जबकि विटवर्थ थ्रेड के लिए पचपन डिग्री। आप कहिएगा ये भी थ्रेड और विटवर्थ थ्रेड, ये थ्रेड के प्रकार में आप पढ़िएगा, चूड़ी के अलग अलग प्रकार होते हैं। एसीएमई थ्रेड होता है, विटवर्थ थ्रेड होता है, आ, उसके बाद भी थ्रेड होता है, अलग अलग प्रकार के थ्रेड होते हैं। तो अगर भी थ्रेड का स्पिंडल होगा तो कितना डिग्री कोण? साठ। और अगर विटवर्थ होगा तो कितना? पचपन डिग्री। वर्नियर माइक्रोमीटर, एक तो होता है चला माइक्रोमीटर, एक क्या होता है माइक्रोमीटर, एक होता है वर्नियर माइक्रोमीटर। वर्नियर माइक्रोमीटर में क्या होता है चला देखो, ई ये स्लीव है, ये थिम्बल है, ये दो स्केल है। अब वर्नियर माइक्रोमीटर में ये माइक्रोमीटर हो गया, अब वर्नियर माइक्रोमीटर होगा तो एक और स्केल होता है जिसको हम लोग कौन स्केल कहते हैं? वर्नियर स्केल। यानी आप अगर देखिएगा जितने भी माइक्रोमीटर हैं इसमें दो स्केल हैं, एक जो स्लीव पर होता है, एक जो थिम्बल पर होता है। इसके अलावे एक और स्केल अगर हो जाएगा तो उस माइक्रोमीटर को माइक्रोमीटर नहीं कहेंगे, उसे वर्नियर माइक्रोमीटर कहेंगे। और जो इसके अलावे एक स्केल होता है उस स्केल को वर्नियर स्केल कहेंगे। तो स्केल जितना ज्यादा होगा शुद्धता उतनी ज्यादा होगी।
देखो, यहाँ पर तीन स्केल हैं इसमें। अब गौर से देखिएगा, एक स्केल यहाँ है जो कि थिम्बल पर है, एक यहाँ स्लीव पर है, और एक ऐसे है जिसको हम लोग वर्नियर स्केल कहते हैं। कौन स्केल कहते हैं? अब कहता है वर्नियर माइक्रोमीटर। माइक्रोमीटर इसकी परिशुद्धता जो होती है, जितना भी माइक्रोमीटर है चला, उसकी परिशुद्धता 0.01 mm होती है, लेकिन इसकी परिशुद्धता 0.001 mm होती है। ठीक है, तो कहते हैं इसकी माइक्रोमीटर की परिशुद्धता और अधिक बढ़ाने के लिए वर्नियर स्केल की सहायता ली जाती है। कौन स्केल? वर्नियर स्केल की सहायता ली जाती है। वर्नियर माइक्रोमीटर का अल्पतमांक कितना एमएम? अब वर्नियर माइक्रोमीटर वर्नियर स्केल के, अब देखो ये जो वर्नियर माइक्रोमीटर है, इस स्लीव के ऊपर ही ना वर्नियर स्केल होता है कि थिम्बल के ऊपर है? ये चलो देखो यही स्लीव है, और स्लीवे के ऊपर ना ये वर्नियर स्केल है। आपको कहेगा वर्नियर स्केल कहाँ होता है, थिम्बल पर कि स्लीव पर? तो कहते हैं चला वर्नियर माइक्रोमीटर का वर्नियर स्केल कहाँ पर होता है, स्लीव पर। वर्नियर माइक्रोमीटर का डेटम लाइन तो स्लीवे पर होगा। ये चला डेटम लाइन समझता है ना, चला यही ना डेटम लाइन है, ये यही डेटम लाइन है। तो डेटम लाइन कहाँ होता है, स्लीव पर ना। आ इसी के ऊपर वर्नियर ये जो चला स्लीव है, स्लीव के ऊपर ही ना डेटम लाइन होता है। इसी के ऊपर एक और स्केल अगर आ जाए वर्नियर स्केल, तो इस माइक्रोमीटर को माइक्रोमीटर नहीं कहेंगे, इसको वर्नियर माइक्रोमीटर, जिसकी शुद्धता और बढ़ जाती है, 0.001 mm होती है। कितना एमएम होती है? और वर्नियर माइक्रोमीटर का डेटम लाइन कहां होगा? स्लीव पर। सब जगह डेटम लाइन कहां होता है? स्लीव पर। अब चला वर्नियर बेवेल, बेवेल जब ये दे दे समय लोग कोन नापेगा, क्या नापेगा चला? बेवेल जब ये दे दे क्या नापेगा? कोन। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार का पूछा हुआ क्वेश्चन। वर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर क्या नापेगा, यही पूछता है इसका। अब देखिए इसमें क्या क्या होता है। एक होता है डायलर होता है, डायलर बोले तो जगह पे एक दो तीन चार पांच लिखा हुआ होता है। एक इसको कहते हैं चला स्केल या स्टील रूल कहते हैं। स्केल जानते हो ना, इस टाइप का स्केल होता है चला।
आगे मैं इस टाइप का ये स्केल है, इसको हम लोग स्टील रूल कहते हैं। इसी की मदद से हम लोग चला, इस पर देखो वर्नियर स्केल भी होता है। वर्नियर स्केल जो होता है ये मेन डायलर पर ही एक स्केल होता है अलग से, जिस स्केल को हम लोग क्या कहते हैं, वर्नियर स्केल होते हैं। ये मेन स्केल है, ये जो देख रहे हो आप, दो स्केल इसमें भी है, एक वर्नियर स्केल और एक होता है कौन स्केल, मेन स्केल। कौन स्केल? मेन स्केल। अब कहता है वर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर का प्रयोग महाभिविआई किसी कोण की और अधिक परिशुद्धता में नापने के लिए किया जाता है। देखो ऐसे नापता है, ये एंगल ऐसे ही ये नापता है। इस वर्कपीस का एंगल जो है को हम लोग ऐसे नापते हैं। इसमें दो चीजों का हम लोग उपयोग करते हैं। इसको हम लोग स्टॉक कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? चला क्या कहते हैं इसको? स्टॉक कहते हैं। ये आपका वर्नियर स्केल हो गया, ये मेन स्केल हो गया, और ये ब्लेड हो गया, एडजस्टेबल ब्लेड। कहता vernier bevel protractor main scale तथा वर्नियर स्केल के अंतर के सिद्धांत पर काम करता है। ये जो मेन स्केल है ये, ये जो वर्नियर स्केल है, ये दोनों के अंतर पर यह काम करता है। And another is very very important, ये मिनिमम कितना नापेगा, एक बटा बारह डिग्री या पांच मिनट के बराबर नापेगा। आप लोग एंगल को मिनट में बदलना जानते हैं ना, साठ मिनट में कितना डिग्री, तीन सौ साठ डिग्री, साठ मिनट में, ये पता है कि नहीं? तो चला इसके द्वारा किसी कोण के एक डिग्री के बारहवें भाग यानी एक बटा बारह डिग्री या कितना मिनट, पांच मिनट की परिशुद्धता में माप लिया जा सकता है। इसका अल्पतमांक तब कितना हो गया, कितना हो गया रे? अब माप लेते समय प्राय स्टॉक को, ये जो स्टॉक है चला दिस वन किधर गया, ये इसी को हम लोग रेफरेंस लेते हैं। जैसे किसी भी चीज को आप नापिएगा तो रेफरेंस लेना पड़ेगा। जैसे हम कहेंगे पांच मीटर की दूरी पर हैं, तो कहां से पांच मीटर की दूरी पर हैं ये बताना पड़ेगा। तो वो जिस पॉइंट से हम पांच मीटर की दूरी पर हैं वही रेफरेंस पॉइंट होता है। कौन पॉइंट होता है? तो कहता है चला कि माप लेते समय स्टॉक को रेफरेंस सरफेस की तरह प्रयोग करते हैं। वर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर के डिस्क पर, ये जो चला वर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर का ये जो डिस्क है, इसी पर ना मेन स्केल होता है। ये जीरो दस बीस पचास नब्बे सौ जो दिया हुआ यही मेन स्केल है। ये जो डिस्क है इसी पर ना मेन स्केल होता है। तो क्वेश्चन पूछेगा कि वर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर के डिस्क पर मेन स्केल डिवीजनें बनी होती है one two three four five. अब इसका क्वेश्चन चला पूछता है कि बेवेल प्रोटेक्टर का काम क्या है, तो कोण नापना। क्या नापना? वर्नियर बेवेल प्रोटेक्टर का काम है कोण नापना। उसके बाद आपको पूछेगा ये मिनिमम कितना कोण नापेगा, एक बटा बारह डिग्री या पांच मिनट। कितना नापेगा? एक बटा बारह डिग्री या पांच मिनट। यही दो सवाल इससे पूछे जाते हैं।
अब देखो, इसके प्रत्येक वर्नियर स्केल डिवीज़न का मान कितना होता है? ये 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 देख रहे हो ना, ये इसका एक डिवीज़न का मान कितना डिग्री? एक डिग्री से कितना मिनट तक? एक वो है तो मतलब मिनट हो गया है, बोलो ना रे। इसके प्रत्येक मेन स्केल डिवीज़न का मान कितना डिग्री? ये जो एक डिवीज़न है चला, ये एक डिवीज़न का मान कितना डिग्री है? एक डिग्री। वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर के किनारे 45 डिग्री तथा 60 डिग्री के कोण पर होते हैं, जिसे हम लोग कौन कौन कहते हैं? न्यून। न्यून कोण मतलब 90 डिग्री से कम। आ, इसका जितना भी किनारा है चला, या तो 45 होगा या तो क्या होगा, 60 होगा। तो ये देखो ये कितना डिग्री है, कितना डिग्री है, आ, ये कितना है, तो 45 या 60 होगा तो न्यून कोण होगा कि अधिक कोण होगा? अब एक है dial test indicator. Dial test indicator नीचे था ना डायल टेस्ट इंडिकेटर, देखिए तो इसमें चला क्लियर नहीं हो रहा है। डायल टेस्ट इंडिकेटर ऐसा होता है, ऐसा, ये डायल टेस्ट इंडिकेटर इस समतलता की जाँच करता है, समतलता की जाँच करता है इन द सेंस ऑफ ये यहाँ पर अगर वर्कपीस आप रख दोगे, इस टाइप का होता है, ये इस टाइप का डायलर होता है। एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, ये डायलर हो गया, ये सुई हो गया। और यहाँ पर अगर ये वर्कपीस है, इसको जब ऐसे लेके आइएगा ना, ये जैसे ऊपर जाएगा इस पर डायलर ऐसे ऐसे करने लगेगा। अगर ये समतल हुआ ऐसा, तो इस पर जब इसको ये वाला पोर्शन को ऐसे यहाँ उठा के लेके जाइएगा, तो ये जो अप डाउन अप डाउन करेगा नहीं करेगा, क्योंकि ये सीधा है, तो हम लोग समझ लेंगे कि समतल है। अगर इसमें अप डाउन ये ऊपर ठेलाएगा तो ये ऐसे ऐसे होगा। अगर ये ऐसे डायलर चलेगा, इसका मतलब ये समतल नहीं है। तो समतलता की जाँच के लिए हम लोग डायल टेस्ट इंडिकेटर का प्रयोग करते हैं। सीधेपन की जाँच के लिए भी करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए ये ऐसा टेढ़ा है, हम ये डायलर का ये लेके इसे चलेंगे तो जैसे ऊपर जाएगा ये ठेल न देगा ऊपर, इसको जैसे ठेलेगा ये डिफ्लेक्शन हो जाए। समतलता की जाँच, सीधेपन की जाँच, अलाइनमेंट की जाँच, ये सब करने के लिए हम लोग डायल टेस्ट इंडिकेटर का प्रयोग करते हैं। इसमें कुछ नहीं होता है चला, ई इसको निडल कहते हैं या स्टाइलस कहते हैं।
क्या कहते हैं इसको? स्टाइलस की चाल से ही सुइया इधर उधर होता है। अगर समतल होगा तो भैया ये सुइया इधर उधर नहीं हो। समतलता की जांच, सीधेपन। लेद मशीन पर जब किसी वर्कपीस को हम ऐसे पकड़ते हैं, उसके ऊपर ये स्टाइलस ले जाके ऐसे ऐसे कीजिएगा, अगर कोई डिफ्लेक्शन नहीं है इसका मतलब वर्कपीस सीधा है, अगर डिफ्लेक्शन हो रहा है इसका मतलब वर्कपीस क्या है, टेढ़ा। तो लेद मशीन पर भी समतलता की जांच हम लोग इसके द्वारा करते हैं। ये अलग-अलग प्रकार का होता है, प्लंजर टाइप होता है, स्टाइलस टाइप होता है। कहता है यह एक तुलनात्मक अध्ययन करने वाला यंत्र है, इसलिए इसे मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट न कह के कंपेयरिंग इंस्ट्रूमेंट। ये कंपेयर करता है कहां पर उठान है और कहां पर गिरान है, कहां पर उठा हुआ है और कहां पर धसा हुआ है, ये काम ये करता है। डायल टेस्ट देखो इसे चेक करता है, ये जैसे चेक कर रहा है ना, जहां भी रुखड़ा होगा ना ये ऐसे ऐसे डिफ्लेक्शन करने लगे। ये, ये स्टाइलस है। अगर कहीं पर रुखड़ापन नहीं होगा, कोण ऐसे नापा जाता है ये उसके द्वारा, बेवल प्रोटेक्टर के द्वारा। अगर ये रुखड़ापन नहीं होगा तो ये चला सीधा होगा, तब इसमें कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा। कहते हैं डायल टेस्ट इंडिकेटर की ग्रेजुएशन क्लॉकवाइज दिशा में बनी होती है। क्लॉकवाइज दिशा मतलब ऐसे देखो, अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन का मतलब हुआ, अगर ऐसा ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन का मतलब होता है खांचा, अगर एक दो तीन चार पांच छह है तो ये एंटी क्लॉकवाइज हुआ, अगर ऐसा कटा हुआ है तो ये क्लॉकवाइज हुआ। समझ में आ रहा होगा कैसे? अगर एक दो तीन चार पांच छह सात आठ हुआ क्लॉकवाइज, अगर एक दो तीन चार पांच छह हुआ एंटी क्लॉक। क्लियर है? बोलो ना। तो इसकी ग्रेजुएशन यानी खांचे जो कटे होते हैं वो किस दिशा में? क्लॉकवाइज दिशा में होते हैं। डायल टेस्ट इंडिकेटर में निगेटिव रीडिंग का अर्थ है निडल जीरो रीडिंग से एंटी क्लॉकवाइज चलता है। अगर यहां से ये जीरो है, इससे अगर रीडिंग इधर चलने लगा, एक मतलब जीरो निगेटिव रीडिंग होगा। कौन रीडिंग होगा? का अर्थ है निडल जीरो रीडिंग से एंटी क्लॉकवाइज में चलता है, अर्थात ऐसे चलता है। और पॉजिटिव रीडिंग का अर्थ होता है किधर चलेगा? क्लॉकवाइज। डायल टेस्ट इंडिकेटर शून्य आसानी से सेट करने के लिए स्केल के एक रिंग बेजल के द्वारा घुमाया जाता है। अभी ये जो ये जो स्केल आप देख रहे हैं, चला ये वाला, इसको एक रिंग बेजल के द्वारा, मतलब नीचे मेनली स्टाइलस के द्वारा इसको घुमाया जाता है। स्टाइलस को जैसे आप ऊपर नीचे करके छोड़ दीजिएगा, मान लो कहीं लस्कल है तो ऐसे ऐसे करके छोड़ दोगे तो फंसा हुआ निकल जाएगा, तो ये जीरो रीडिंग पे आ जाएगा। अब फिर उसके बाद आप नाप लीजिए जितना आपको नापना है।
डायल टेस्ट इंडिकेटर की शुद्धता कितनी? ब्रिटिश प्रणाली में 0.001 इंच और मीट्रिक में कितना? इसका प्रयोग निम्न कार्यों के लिए क्या था, यही पूछता है। किसी जॉब की सतह की समतलता की जाँच करने में, बोलो रे, किसी जॉब की समांतर समतलता होगा तो समानांतरों को न चेक कर लेगा। डायल टेस्ट इंडिकेटर बोले हम, डायल टेस्ट इंडिकेटर, अरे ये वाला है नीचे हम लाए हैं तो। क्या बंद हो गया? कोई बात नहीं, इधर देखो। किसी जॉब की समतलता की जाँच करता है, समांतरता की जाँच करता है, किसी जॉब के टेपर का जाँच कर देगा। अगर ऐसा है वर्क पीस और आप ऐसे लेके आइएगा तो डिफ्लेक्शन बहुत ज्यादा होगा। या ओवलनेस, ओवलनेस का मतलब होता है उठा हुआ, लिख लो, ओवलनेस का मतलब होता है उठा हुआ, ओवलनेस का अर्थ होता है उठा हुआ। अब फ्लैटनेस का अर्थ मतलब होता है सपाट, फ्लैटनेस मतलब क्या होता है? सपाट को चेक करने के लिए किया जाता है। सप, सपाट नहीं समझते हैं, सीधा, समतल। टेपर, समांतरता, समतलता, ओवलनेस, फ्लैटनेस, ये सबको चेक करते हैं। सिलेंड्रिकल जॉब की ओवेलिटी, अब जैसे चला कोई सिलेंड्रिकल जॉब है ऐसा, और पता चला कहीं पर ओवेल है, ओवेल है मतलब उठा हुआ है, तो ऐसा उठा हुआ रहेगा, डायलर लेके ऐसे आओगे तो यहाँ जब आओगे तो ऐसे ठेल देगा, डिफ्लेक्शन बहुत ज्यादा नहीं हो जाएगा। हेड स्टॉक तथा टेल स्टॉक का अलाइनमेंट वही हो गया। अगर लेथ मशीन आप जानते होंगे थोड़ा बहुत भी, तो एक होता है हेड स्टॉक, एक होता है टेल स्टॉक। हेड स्टॉक और टेल स्टॉक दोनों सीध में पकड़ा है कि नहीं, अलाइन है कि नहीं, वर्कपीस सीधा है कि नहीं, इसकी जाँच भी हम लोग करते हैं। किसी शाफ्ट के कंसेंट्रिसिटी, कंसेंट्रिसिटी क्या होता है चला, अगर दो शाफ्ट का केंद्र बिंदु एक ही हो तो उनको हम कंसेंट्रिक कहते हैं। संकेंद्रीय वृत्त का नाम सुने हो? कंसेंट्रिक का हिंदी होता है संकेंद्रीय। दो शाफ्ट का अगर एक ही सेंटर होता है, जैसे ये दोनों शाफ्ट का एक ही सेंटर है, तो इसको हम कंसेंट्रिसिटी कहते हैं। साइन बार का टेपर एंगल निकालना, अगला ये साइन बार है।
जो आयताकार होता है, इसका टेपर एंगल ये कितना टेपर है, ये तो अभी सीधा है कि टेपर है? टेपर का मतलब टेढ़ा होता है, अरे सीधा होगा तो ऐसे होगा, ये टेपर ना है। टेपर एंगल निकालने के लिए भी हम लोग इसका उपयोग करते हैं। डायल टेस्ट इंडिकेटर पर के रैक पर एक एम एम पिच के स्थान पर 40 दांते प्रति इंच कटे होते हैं। ये चला, अभी हम इसमें समझाएँगे तुमको प्लंजर टाइप में रैक और पिनियन क्या है। वर्नियर कैलिपर का रेंज कितना होता है? एक सीएम से 10 सेंटीमीटर। और ये दो टाइप का होता है, एक होता है प्लंजर टाइप, एक होता है लीवर टाइप। अब चला प्लंजर टाइप क्या होता है, लीवर टाइप क्या होता है। ये प्लंजर टाइप, प्लंजर कभी चापाकल चलाए हो तो plunger up down up down करता है, जिसको हम लोग वॉशर कहते हैं, ऐसे ऐसे दबाते हैं। उसमें ये प्लंजर जो है अप डाउन अप डाउन करेगा, इसमें डिफ्लेक्शन दिखाई देगा इससे। ये वर्कपीस यहाँ नीचे रख देंगे और इसको जैसे ऐसे लेके जाएँगे इसमें डिफ्लेक्शन दिखाई देगा। ये हो गया प्लंजर टाइप। कौन टाइप हो गया चला? इसमें प्लंजर की थोड़ी सी चाल, इसका अगर ये प्लंजर है, इसका थोड़ा सा चाल इसमें बहुत ज्यादा डिफ्लेक्शन ला देगा। और ये गियर मैकेनिज्म पर काम करता है। किस मैकेनिज्म पर? गियर मैकेनिज्म पर काम करता है। कहता है, प्लंजर की थोड़ी सी चाल को गियर ट्रेन के द्वारा रोटरी मोशन में बदल कर मैग्नीफाई करके डायलर पर दर्शाते हैं। देखिए एक होता है चला रैक एंड पिनियन, क्या होता है? अगर इस टाइप से चला, इसमें हम निडल लगा देते हैं, इसको जब ऊपर ठेलेंगे तो ये ऐसे घूमेगा, घूमेगा, सुई को ऐसे ऐसे घुमा देगा। ई रैक है और ई चला क्या है? पिनियन है। तो रैक एंड पिनियन का काम है रेखीय गति को वृत्तीय गति में बदल देना। क्या काम है? रेखीय गति को किसमें बदल देना? अब वृत्तीय गति में बदल कर डायलर पर दिखा देगा। यही डायलर है। डायलर मतलब चला घड़ी में डायलर होता है, एक दो तीन चार पांच जो लिखल रहता है वही डायलर है। वही क्या है? बहुत ज्यादा सीरियस मोड में डेटा याद नहीं करना है, ओवरऑल समझ जाइएगा तो क्वेश्चन बन जाएगा। कहते हैं इसमें प्लंजर की थोड़ी सी चाल गियर ट्रेन के द्वारा रोटरी मोशन में बदलकर मैग्नीफाई करके कहां पर दर्शाया जाता है? इसमें चला प्लंजर की थोड़ी सी चाल रोटरी मोशन में बदलकर यही डायलर पर न दिखा देते हैं।
प्लंजर के लीनियर मोशन को पॉइंटर के किस मोशन में, ये देखो प्लंजर का लीनियर मोशन है, आई पॉइंटर का कौन मोशन है, रोटरी मोशन। कौन मोशन? कहता है प्लंजर के लीनियर मोशन को पॉइंटर के रोटरी मोशन में बदलने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं, रैक एंड पिनियन मैकेनिज्म का प्रयोग करते हैं। देना हो छोटो, देखो यही डायल टेस्ट इंडिकेटर है। ये जब चला समतल रहेगा तो कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा, आई जैसे ऊपर जाएगा ना, हो रहा है ना, जरा सा ये ऊपर जाएगा भयानक डिफ्लेक्शन होने लगेगा, जरा सा देखो ना, इधर जाएगा तो क्लॉकवाइज पॉजिटिव, इधर जाएगा तो एंटी, बहुत फास्ट, बहुत हाई सेंसिटिव होता है ये चला जो है ना, ये बहुत हाईली सेंसिटिव होता है, जरा सा घुमाओगे बहुत ज्यादा घूमेगा। ये प्लंजर टाइप है, कौन टाइप है ये? इसी में अंदर में गियर मैकेनिज्म लगा हुआ होता है। अब मान लो कोई वर्क पीस है, मान लेते हैं ये चला वर्क पीस है, इस पर हम ऐसे चला देंगे, ऐसे चला देंगे, तो जहाँ पर भी थोड़ा सा इसको ओवेलिटी दिखेगा, है देखो, जहाँ पर भी थोड़ा सा ओवेलिटी दिखेगा ये बहुत ज्यादा रिफ्लेक्ट होगा, और कोई ओवेलिटी नहीं दिखेगा सीधा रहेगा, ठीक है। वो तो वर्कपीस चला फिक्स होता है तो पता चलता है, तो कहीं पर भी ओवेलिटी उभरा हुआ है उसका पता चल जाएगा, धसा हुआ है उसका पता चल जाएगा, बोलो ना रे। तो यही है हमारा डायल टेस्ट इंडिकेटर। और यही प्लंजर है, ये प्लंजर की थोड़ी सी चाल में जो है इसको स्टाइलस व्यू कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? लीवर टाइप में इसको स्टाइलस कहते हैं, अभी इसको प्लंजर कहते हैं। कहता प्लंजर के लीनियर मोशन को, ये जो लीनियर मोशन है, तो रैक एंड पिनियन यहाँ लगा हुआ होता है उसको कौन मोशन में बदल देता है? Rotary motion. लीनियर मोशन को पॉइंटर के रोटरी मोशन में बदलने के लिए एंड पिनियन मैकेनिज्म का प्रयोग में लाया जाता है। डायल टेस्ट इंडिकेटर की ग्रेजुएशन कौन वाइज में होता है? देखो यहाँ जीरो, दस, बीस, तीस, चालीस ऐसे कटा हुआ है, तो ये क्लॉकवाइज ना हो गया। आ एक होता है लीवर टाइप, लीवर टाइप ऐसा होता है, इसमें प्लंजर नहीं होता, ये प्लंजर टाइप है।
ये लीवर टाइप जो होता है ना चला, ये इसका, ये इसको स्टाइलस कहते हैं, ये ऐसे ऐसे होता है, ऐसे ऐसे नहीं होता है। अगर ऐसे ऐसे होगा तो ये प्लंजर हो गया। आ ये जो चला ये लीवर टाइप है, ये ऐसे ऐसे होता है, ये जब ऐसे ऐसे होगा तो यहाँ डिफ्लेक्शन हो जाता है। Lever type dial test indicator. यहाँ ये कहता है चला lever type dial test indicator stylus को, ये स्टाइलस है, ये स्टाइलस को दी गई चाल एक लीवर के द्वारा स्क्रॉल को बढ़ा कर दी जाती है। मतलब एक लीवर के द्वारा ये स्क्रॉलर जो लगा हुआ है यहाँ सुइया, इसको बढ़ा कर दिया जाता है ताकि थोड़ा थोड़ा सा डिफ्लेक्शन यहाँ होगा तो यहाँ बहुत ज्यादा डिफ्लेक्शन हो जाएगा। यह स्क्रॉल इसे डायल पर इंडिकेट करके प्रदर्शित करता है। जो यहाँ स्क्रॉलर हम लगाते हैं ये यहाँ डायलर पर इस डिफ्लेक्शन को प्रदर्शित करता है। ये कितने प्रकार का होता है डायल टेस्ट इंडिकेटर? दो टाइप का, एक प्लंजर टाइप, दूसरा लीवर टाइप। प्लंजर टाइप में रैक एंड पिनियन का उपयोग करके रे, रेखीय गति को वृत्तीय गति में बदल देते हैं। आ, लीवर टाइप में स्टाइलस का प्रयोग करते हैं। स्टाइलस को स्क्रॉलर के द्वारा, ये जो स्टाइलस देख रहे हो ये स्टाइलस है, ये स्क्रॉलर है। ये स्टाइलस जैसे अप डाउन अप डाउन होगा, ये स्क्रॉलर ये अपनी गति को यहाँ ट्रांसफर करेगा और डायलर पर आपको दिखा देगा। अब चलो साइन बार, ये है sine bar, very very important. पिछला बार भी क्वेश्चन पूछा था, अब भी पूछेगा, हर एग्जाम में पूछता है, तो अब एग्जाम में पूछता है। साइन बार का क्या हमको लगता है, क्या पूछा था डीआरडीओ में? नहीं नहीं, साइन बार से भी क्वेश्चन था। नहीं नहीं, इसके बीच की दूरी कैसे नापते हैं? दोनों केंद्रों के बीच की दूरी से। हाँ याद आ गया हमको, इसके दोनों केंद्रों के बीच की दूरी से हम लोग इसकी लंबाई नापते हैं। ये क्वेश्चन पूछा था। साइन बार जो है चला, इसमें भी डायल टेस्ट इंडिकेटर का प्रयोग होता है। ये क्या करता है? ये टेपर एंगल नापता है। क्या नापता है चला? ये सीधा है कि टेपर है? इसी का एंगल नापता है ये ज्योमेट्रिकल मेथड से, ट्रिग्नोमेट्रिकल मेथड से। साइन थीटा बराबर पी बाई एच लगाते हैं ना हम लोग, तो उसी में चला ये ऐसे नापता है। ये ये हो गया परपेंडिकुलर, ये हो गया हाइपोटोनियस, ये हो गया बेस। तो इस हिसाब साइन थीटा बराबर पी बाई एच करके ये नापता है। आपको कहेगा इसका आकार कैसा होता है, तो कहेंगे आयताकार होता है। कैसा आकार है? आप कहेगा इसकी लंबाई कैसे नापते हैं, तो कहेंगे दोनों के इसमें लगे रोलर के केंद्र के बीच की दूरी से ही इसकी लंबाई नापी जाती है। यही क्वेश्चन पूछता है, बोलो ना रे। इसके द्वारा हम लोग टेपर एंगल नापते हैं और ये किस विधि द्वारा काम करता है? ट्रिग्नोमेट्रिकल मेथड द्वारा। किसके द्वारा?
Sine bar. Sine bar steel का बना हुआ एक आयताकार ब्लॉक है ये। क्या है चलाइए? इसमें देखो यहाँ छेद होता है। छेद इसलिए होता है कि वर्कपीस को ऐसे पकड़ सकें। ना तो ये चला साइन बार टेपर को नापता है तो फिसल जाएगा। ये छेद होता है, इसमें चला ऐसे करके आप क्लैंप कर सकते हैं। क्लैंप करना मतलब पकड़ना। इसके दोनों सिरों पर आयताकार ब्लॉक होता है, जिसके दोनों सिरों पर क्या फिट होता है? क्या फिट होता है? रोल। इसका प्रयोग किसी जॉब का क्या ज्ञात करने के लिए? टेपर ज्ञात करने के लिए किया जाता है। टेपर ज्ञात करने के लिए इसके साथ स्लिप गेज। कौन गेज? स्लिप गेज। और स्लिप गेज जानते हो ना, ऐसे करके जो नापते थे। कितना पीस अवेलेबल है? 112। आ, उसी का दूसरा नाम जॉनसन गेज भी है, क्योंकि जॉनसन ने उसका आविष्कार किया था, याद है ना? तो चला टेपर ज्ञात करने के लिए इसके साथ स्लिप गेज के साथ क्या लगा होता है? डायल टेस्ट इंडिकेटर का प्रयोग होता है। साइन बार के का साइज, यही क्वेश्चन पूछता है, यही लाइन पूछता है, खूब पूछता है। साइन बार का साइज दोनों रोलरों के केंद्रों के बीच की दूरी द्वारा ज्ञात किया जाता है। और साइन बार किस विधि द्वारा काम करता है? किस विधि द्वारा? आज साइन बार में बने छिद्र जॉब को क्या करते हैं? साइन बार में जो बने छिद्र होते हैं ये ये जॉब को बांधने का काम करते हैं, क्लैंप करने का काम करते हैं। जॉब को क्लैंप करने के काम आता है। साइन बार में स्टॉपर का कार्य है कार्यखंड को फिसलने से बचाना। यहां पर चला स्टॉपर हम लोग लगा देते हैं यहां, ताकि वर्कपीस को फिसलने से क्या करे, रोक दे। साइन बार की परिशुद्धता कितना? प्रति इंच। और साइन बार द्वारा पांच मिनट से अधिक सूक्ष्मता में मापा जा सकता। वही अगर बेवेल प्रोटेक्टर लीजिएगा तो पांच मिनट तक नापता है, लेकिन ये पांच मिनट से ज्यादा शुद्धता में नाप सकता है। कौन? साइन बार। कौन? साइन बार। अब बताइए साइन बार का आकार कैसा होता है? कैसा होता है? आयताकार। और ये टेपर एंगल नापता है कौन विधि द्वारा? त्रिकोणमितीय विधि द्वारा। और इसकी लंबाई को नापने के लिए दोनों रोलरों के बीच की के, केंद्रों के बीच की दूरी से इसकी लंबाई नापी जाती है। साइन बार में चला डायल टेस्ट इंडिकेटर का प्रयोग होता है। डायल टेस्ट इंडिकेटर की अगर हम बात करें, ये दो टाइप का होता है, एगो प्लंजर टाइप आ एगो क्या प्लंजर टाइप में रैक एंड पिनियन का उपयोग होता है, रैक एंड पिनियन का उपयोग होता है। और लीवर टाइप में रैक एंड पिनियन का उपयोग नहीं होता। सही है ना? प्लंजर टाइप में क्या होता है?
रैक एंड पिनियन का। लीवर टाइप में रैक एंड पिनियन का उपयोग नहीं होता। आई चलो डायल टेस्ट इंडिकेटर का काम है समतलता की जाँच करना। किसकी जाँच करना? सीधेपन की जाँच करना। बोलो रे, ओवेलिटी की जाँच करना। किसकी जाँच करना? ओवेलिटी की जाँच करना, टेपर की जाँच करना, उभरेपन की जाँच करना, यही सब काम ना इसका है। डायल टेस्ट इंडिकेटर में इसको लीवर टाइप में इसको स्टाइलस के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? इसमें जो खांचे बने होते हैं वो क्लॉकवाइज के एंटी क्लॉकवाइज, कौन वाइज? आ एक होता है vernier bevel protractor. Bevel protractor कौन नापता है? क्या नापता है? क्या नापता है? आ कोण एक बटा मिनिमम एक बटा बारह डिग्री या पाँच मिनट तक नापता है। कितना नापता है? एक बटा बारह डिग्री या पाँच मिनट तक नापता है। आ एक हम आपको पढ़ाए थे आज वर्नियर माइक्रोमीटर। वर्नियर माइक्रोमीटर का अल्पतमांक 0.001 mm। और वर्नियर माइक्रोमीटर के स्लीव पर वर्नियर स्केल होता है। बोलो ना रे, एक scale vernier micrometer, normal micrometer में एक थिम्बल एक स्लीव पर स्केल होता है, लेकिन वर्नियर माइक्रोमीटर में एक स्केल बढ़ ना जाता है, जिसके उसकी परिशुद्धता भी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। कितनी हो जाती है? 0.001 mm। यही ना है वर्नियर माइक्रोमीटर। एक डेटम लाइन हमेशा कहाँ रहेगा? स्लीव पर। कहाँ रहेगा? आ स्लीव पर ही ना वर्नियर स्केल होता है। स्लीव पर क्या होता है? वर्नियर स्केल होता है। आइए चला स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर में, ये भी आकार का होता है। एनविल और स्पिंडल दोनों ना शंकु के आकार का होता है। बोलो न रे, इसके द्वारा हम लोग किसी भी स्क्रू थ्रेड के पिच डायमीटर या उसके डेप्थ को नाप सकते। क्लियर है? बोलो न रे, वो डायल टेस्ट इंडिकेटर कितने प्रकार का? एक प्लंजर टाइप और दूसरा लीवर टाइप। प्लंजर टाइप में रैक एंड पिनियन का उपयोग होता है और लीवर टाइप में स्टाइलस ऐसे ऐसे जाता है तो स्क्रॉलर जो है वो ट्रांसफर कर देता है रीडिंग को। और सब क्लॉकवाइज होता है रीडिंग के एंटी क्लॉकवाइज? क्लॉकवाइज ना। बोलो ना रे, समतलता की जाँच करता है, ओवेलिटी की जाँच करता है। आ, साइन बार का किस साइज का होता है? आयताकार। आ, इसकी लंबाई दोनों रोलरों के बीच की दूरी से नापते हैं। यह ट्रिग्नोमेट्री के रूल से काम करता है, सही है ना? और इसमें डायल टेस्ट इंडिकेटर का उपयोग होता है। यह टेपर एंगल जाँच करता है। छेद इसलिए होता है ताकि बांधा जा सके। स्टॉपर का उपयोग हम लोग करते हैं ताकि वर्कपीस फिसले नहीं। बोलो ना चलो रिवीजन कर लोगे ना तो नया भी रहेगा तो पुराना हो जाता है, और दोबारा पढ़ने से हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। लेकिन दोबारा नहीं पढ़ोगे तो फिर लगेगा सब बॉन्सर। अभी हम तुमको माइक्रोमीटर पढ़ाए हैं या कैलिपर पढ़ाए हैं, कैलिपर पढ़ाए हैं, तुमको एक एक चीज रिवीजन करोगे तो समझ में आ जाएगा। यूट्यूब का सहायता लेकर के भी आप बहुत सारा चीज सीख सकते हैं। कभी बैठिए यूट्यूब पे ये सब चीज देखिए, बहुत मजा आएगा आपको। लेकिन यूट्यूब पे तो ऐसा ऐसा चीज देखिएगा आप ना।
है ना? फुर्सतें नहीं मिलता है। हम चला 2009 में ब्रॉडबैंड कनेक्शन रखे थे बीएसएनएल का। 2009 में लैपटॉप खरीदे थे, तीन चार आदमी से पैसा लेके। उस टाइम मोबाइल उतना नहीं चलता था, इंजीनियरिंग कॉलेज में थे तो लैपटॉप यूज़ करते थे। तो नेट से यूट्यूब के माध्यम से सारा चीज हम टेक्निकल सीखे, आप भी सीख सकते हैं। बहुत सारे वीडियोस हैं जिस हम एक बार पढ़ा दिए, एक बार आप जाके देखिए उसको यूट्यूब के माध्यम से, देखिए बहुत सारा चीज आपको समझ में आ जाएगा। जैसे अभी हम आपको जो चीज पढ़ा रहे हैं, टाइम निकालिए चला जी अपने लिए, ज्ञान का कोई अंत नहीं है। अभी तीन सौ निन्यानवे पोस्ट आया है बार में, बार्क में, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में फिटर वालों का 300, हर ट्रेड का सीट है, तीन सौ निन्यानवे सीट है। दो गो एग्जाम होना है पचास पचास नंबर का, एगो स्किल टेस्ट होना है। पचास नंबर का आज से फॉर्म भरा रहा है, फॉर्म नीचे भी भराता है, आप यहाँ से भी जाके भर सकते हैं। अपना साइबर कैफे है, उसको सारा इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, आप वहाँ से जाके फॉर्म भर सकते हैं। और सब लोग भरिए, बहुत टफ नहीं आता, एग्जाम दीजिएगा तब तो पता चलेगा। हम चला बहुत चीज सोचे भी तो, लेकिन प्लान सक्सेस नहीं हो पाया। नहीं तो हम इस बार सोचे थे इस वैकेंसी को टारगेट करेंगे, लेकिन समस्या क्या हो रहा है कि टीचर हमसे पढ़ाना संभव नहीं हो पा रहा है। तेरह घंटा ऑलरेडी हम बिजी हैं, अब बिना मेरे पढ़ाए होगा नहीं। दूसरा टीचर को देंगे पढ़ाने तो तुम लोग एक सौ कंप्लेन करेगा, नहीं पढ़ेंगे, पैसा ले लिया, ठग लिया। और नहीं तो चला वैकेंसी को हम ऐसा टारगेट करते तीन सौ निन्यानवे, अगर तुम सही से मेहनत करो, थोड़ा सा क्वेश्चन डिस्कशंस वगैरह अगर किया जाए तो आप बहुत आसानी से इसमें अपना नाम दर्ज करवा सकते हो। और ये चला रेलवे के बाप है समझ लो, रेलवे वाले इसके सामने जो है ना गुल्ली खेलेगा। ई नौकरी और रेलवे की नौकरी में रेलवे के एम्प्लॉई तुम्हारे सामने गुल्ली खेलेंगे, उतना बड़ा जॉब। तीन सौ निन्यानवे सीट में आप कहोगे मेरा कैसे हो जाएगा, तो चला तीन सौ निन्यानवे सीट कोई दिया है बार्क का एग्जाम कभी? कोई दिया है? आप दिए हैं? सेकेंड वाला दिए थे, एडवांस वाला? दोनों दिए थे? स्टैंड अप। एडवांस में कितना क्वेश्चन था? एडवांस में पचास क्वेश्चन होगा। हाँ पचास था ना। कब दिए थे आप? दो हजार इक्कीस वाला में, उन्नीस वाले में? बाप रे, आईटीआई कब किए हैं? इस बार तो आपका एज नहीं बचा होगा, नहीं बचा है ना। तो एडवांस में जो क्वेश्चंस थे वो ऑब्जेक्टिव ही थे पचास, एक सौ बीस मिनट का टाइम दिया है, तो उतना कितना देर लगा था आपको बनाने में? क्वेश्चन बनाए थे आप? कितना देर लगा था बनाने में? कोई क्वेश्चन याद है आपको?
वेल्डर था। वेल्डर का ही कोई क्वेश्चन लिखा हो आप, और कोई दिया है क्या? फिटर में तीन सौ निन्यानवे सीट है, तीन सौ नहीं सॉरी छह सौ समथिंग सीट है। इलेक्ट्रीशियन में तीन सौ निन्यानवे सीट है। अब चला बहुत ज्यादा सीट है, वो सीट कम थोड़े है, बहुत ज्यादा है, सीट चला कम नहीं है। लेकिन अब तुम कहोगे मेरा ही क्यों होगा चला, तो तुम ही समझो पूरे भारत में इससे बड़ा फिटर का बैच इस धरती पे कहीं नहीं है, पूरे भारतवर्ष में। एज थोड़ा कम है उसमें, यूआर का अठारह से बाईस है, ओबीसी का पच्चीस है, एस सी एस टी का पांच साल का डिफरेंस हो गया तो बाईस या पांच सत्ताईस हो गया। बैठिए। हाँ, कितने लोग एज क्राइटेरिया में आ रहे हैं? एज क्राइटेरिया देखे हैं ना? यूआर का है, जनरल का अठारह से बाईस, ओबीसी का है अठारह टू पच्चीस कैटेगरी नंबर दो में, और एस सी एस टी का है अठारह से अट्ठाईस, बाईस पांच सत्ताईस। ईडब्ल्यूएस का एज रिलैक्सेशन नहीं होता है, ईडब्ल्यूएस का सीट है। इस एज लिमिट में कौन कौन आ रहा है? सब आ रहा है। हाँ, सब का सीट है। हमको चला मजाक नहीं, हमारा तो मन करता है ए टू जेड सीट छीन ले, लेकिन समस्या वहीं फंस रहा है कि हम देखो, अगर हमको प्लान करने दोगे तो इसका प्लान बहुत आसान है, इसलिए कि इसमें पीटी है पचास नंबर का, अब पचास में बीस नंबर का मैथ है, आप बीस नंबर का साइंस है, आप दस नंबर का जीके है, रीजनिंग वीजनिंग नहीं है। आज जो मेंस होगा यानी सीबीटी टू जिसको एडवांस कहते हैं, एडवांस में चला पचास नंबर का सिर्फ ट्रेड रहेगा। आ फिर इसका थर्ड शिफ्ट है स्किल टेस्ट।
हाँ? ना ना भक्त इंग्लिश इंग्लिश नहीं है। तुमको नहीं लग रहा है इसको अचीव किया जा सकता है? पता नहीं, हमारा अंदर से आत्मा गवाही दे रहा है। इसलिए देखो, इसमें क्या क्या रहता तो दिक्कत था तुम लोगों को। जैसे इंग्लिश बीस नंबर का घोसिया देता, तब दिक्कत था। और ट्रेड में चला, जितना पढ़े और पढ़ लेंगे, हो सकता है, लेकिन समस्या कहाँ फंस रहा है वो बताते हैं। हम प्लान किए और पूरा पन्ना फाड़ के, कल भर दिन प्लान किए हैं इस पर। कल पूरा दिन बैठे, प्लान किए और हमको लगा कि इसको हम कर लेंगे। और बहुत आसानी से हम सबको भेज देंगे। ड्राइवर ड्राइवर जहिया आएगा तहिया आएगा। लेकिन हम पूरा दिन के बाद जो है लास्ट में पन्ना फाड़ के फेंक दिए। अब प्लान अपना हम कैंसिल कर दिए। अब क्यों किए वो बता देते हैं। लगभग 700 700 सीट चला यही है। हम तोरा बोले पूरे भारत में इससे बड़ा बैच फिटर का कहीं नहीं है, कहीं नहीं है। और 700 सीट कम नहीं है। तुमको अब स्किल टेस्ट में भी जिस तरीके से हम लोग पढ़ रहे हैं, थोड़ा और इसको बृहत कर दिया जाए तो स्किल टेस्ट में भी तुमको कोई नहीं हरा सकता। थोड़ा बहुत और मेहनत करना होगा। आज इसमें तो कहीं कोई झोले नहीं है। इसका पीटी का क्वेश्चन पड़ा हुआ है, इसमें कोई झोले नहीं है, इसमें कोई झोले नहीं, ये तो बहुत आसानी से हम निकलवा देंगे। ई भी बहुत आसानी से हो जाएगा, क्योंकि एनपीसीआईएल का पेपर तुम देखना एडवांस वाला जो है पचास नंबर का, टोटल क्वेश्चन ही किताब से है, टोटल के टोटल क्वेश्चन किताब से, ए टू जेड। हाँ, कितनों टफ रहेगा तो क्या होगा, पढ़ने है तो फिर टफ हार्ड क्या होता है। जब चला पढ़ने है तो टफ की होता है, हार्ड की होता है। लेकिन अब देखो समस्या कहाँ आ रहा है, समस्या जो आ रहा है वो हम तुमको बता देते हैं। एक तो चला इसके लिए एक कंप्लीट टीम की जरूरत पड़ेगी। हम नहीं पढ़ाएँगे, प्लान लेकिन मेरा होगा। आप कहोगे आप कहीं नहीं पढ़ाइएगा, what is the reason? हम इसलिए नहीं पढ़ाएँगे चला क्योंकि हम 14 से 15 घंटा ऑलरेडी बिजी हैं। 14 घंटा अभी हम क्लास ले रहे हैं अभी करंट में। अब चला कितना बढ़ाएँगे, हम नहीं बढ़ पाएँगे हम। लेकिन अगर एक अच्छा प्रयास करें इसमें, देखो होता क्या है, टीचर थोड़ा बहुत कम बेसी पढ़ाएगा, लेकिन अगर सही तरीके से इसका जो हम प्लान किए थे वो ये किए थे कि मात्र तीन घंटा सुबह में क्लास चलेगा, मात्र तीन घंटा सुबह छह बजे से नौ बजे तक। ये कल का प्लान बताएँ जो कैंसिल हुआ है, कितना से कितना, छह से नौ क्लास चलेगा, फिर नौ बजे बच्चा को छोड़ देंगे। छोड़ दिए, बच्चा घर चला गया। घर जाने के बाद फिर वो बच्चा को शाम में बुलाएँगे पांच बजे, आप पांच से आठ फिर उसका क्लास लेंगे।
छह से नौ में उसका तीन पेपर चलेगा, एक मैथ चलेगा, एक साइंस चलेगा, साइंस में जो भी फिजिक्स, केमिस्ट्री, और एक पेपर ट्रेड चलेगा। तीन पेपर चलेगा। आ, एक शाम में जब उसको बुलाएँगे तो एक पेपर उसको फिर साइंस चलेगा। अब बाकी जो दो घंटा चलेगा उसमें सिर्फ़ क्वेश्चन डिस्कशन चलेगा। ये मंडे टू फ्राइडे का प्लान है, मंडे टू फ्राइडे का प्लान है। और सैटरडे संडे, सैटरडे संडे तीन घंटा से चार घंटा सुबह में डिस्कशन, क्वेश्चन डिस्कशन, और तीन घंटा शाम में क्वेश्चन डिस्कशन। और एक ही चैप्टर का एक इसमें स्टूडेंट वेलफेयर बहाल करेंगे। स्टूडेंट वेलफेयर मतलब वो बंदा जो सिर्फ़ उसी बैच का केयर ऑफ़ करेगा। उस बैच में कौन सा टेस्ट हुआ है, कौन सा नहीं हुआ है, कौन सा डिस्कशन हुआ है, कौन सा नहीं हुआ है। क्वेश्चन जो डिस्कशन होगा उसको तीन लेवल में बांटेंगे, level one, level two and level three. अब फिर तीनों लेवल का एक सेट एक सेट करवाने के बाद फिर दूसरा दूसरा सेट करवाएँगे, फिर तीसरा तीसरा सेट करवाएँगे। इतना पढ़ा दो, इतना पढ़ा दो, इतना पढ़ा दो, एग्ज़ाम हॉल में जाए तो, लेकिन उसके लिए हम नहीं कर पाएँगे क्योंकि हमारा शेड्यूल बिज़ी है, हम गाइड कर सकते हैं, पढ़ा नहीं सकते और ना ही हम जाके टेस्ट ले सकते हैं। उसके लिए एक स्टूडेंट वेलफेयर बहाल करना होगा। स्टूडेंट वेलफेयर मतलब वो आदमी जो हमसे सारी चीजों को समझ के और उस बैच में वो चीजें अप्लाई कर सके, तभी नहीं होगा, नहीं तो नहीं होगा। वो स्टूडेंट वेलफेयर बहाल करना होगा। पाँच से सात लोगों की टीम बनानी पड़ेगी जो क्वेश्चन बनाएगा, ऑर्डर मेंटेन करेगा कि पहले लेवल वन का दें ताकि बच्चा का इंटरेस्ट जगे, बेसिक लेवल के क्वेश्चन, फिर लेवल टू में जाए, फिर लेवल थ्री में जाए, और इसका फायदा इसको यहीं नहीं मिलेगा, आगे ड्राइवर में भी मिल जाएगा। ऐसा थोड़े कि इसका फायदा यहीं मिलेगा, आगे कोई भी एग्जाम देगा तो उसमें उस, इसका फायदा उसको मिल जाएगा। अभी सब प्लान बन गया। अब प्लान बन गया तब सामने वाले ने कहा भैया जिसके साथ हम डिस्कस कर रहे थे कि सर ये तो पढ़ाना तो आपको पड़ेगा, फिटर और साइंस। लड़का कहेगा नहीं SK Jha पढ़ाएगा, पैसा दिए हैं। तो चलो फिटर और साइंस अगर हम पढ़ाते हैं तो एक बैच फिटर का, एक बैच इलेक्ट्रिशियन का, एक बैच साइंस का देंगे, तब तीनों का क्वेश्चन डिस्कशन करवाएँगे, तो मामला मेरा बहुत ही ज्यादा गड़बड़ हो जाएगा। हाँ लेकिन मेरे पास उपाय है, मेरे पास अच्छे अच्छे टीचर हैं। अब जैसे चला बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं, जैसे तुम देखोगे क्या बोलते हैं उसको, कैरियर व्हील को तुम देख लो, गगन प्रताप सर भी पढ़ाते हैं, राकेश यादव सर भी पढ़ाते हैं, पढ़ाते हैं कि नहीं? बच्चा को, बच्चा का फाइनल गोल होना चाहिए जो मेरे पास आया है उसको हम एक ऐसी व्यवस्था दें जिससे उसका रिजल्ट हो जाए।
ठीक ना? अलग अलग उसी ऐप पे तुम देखोगे इंग्लिश के दो फैकल्टी हैं, रीजनिंग के तीन फैकल्टी हैं। जो फैकल्टी उस पर मेहनत करता है, तो अभी मेहनत करने के लिए हमको कम से कम 20 लोगों का टीम चाहिए। 20 लोगों का टीम इस पर रेगुलर वर्कआउट करेगा छह महीना तक, तो अगला छह महीना में जो चला वो 700 सीट है, में कम से कम तीन साढ़े तीन सौ सीट खींच लेंगे, एकदम एक सौ परसेंट। अब लेकिन चला समस्या ही है कि दो बातें, एक तो पहला कि ये और ये कंप्लीट चला, ई बैच अगर ऐसे कोई छह महीना पढ़ लिया तो ड्राइवर के एग्जाम दे के आएगा, जैसे हम एक सौ में निन्यानवे मारे थे वैसे वो घुस के निन्यानवे मार के चला आएगा। कोनो एग्जाम देगा ना, ई knowledge never be a wastage material. हाँ, हम चला प्लान बनाते हैं, जिंदगी में आज तक मेरा प्लान फेले नहीं हुआ है। जिंदगी में कोई प्लान ऊपर वाले की दया है चला कभी फेल नहीं हुआ है और ना कभी होगा, क्योंकि प्लान बनाते हैं तो चला पैसा से भी मजबूत है और दिमाग से भी मजबूत है, इसलिए प्लान फेल नहीं होता। पैसा प्लान दो चीजों के कारण फेल होता है, या तो आप प्लान बनाते हैं आपके पास पूंजी नहीं है, या तो आपके पास दिमाग नहीं है। और मेरे पास संजोग ऐसा है कि दोनों है। अब तुम कहोगे प्लान कैंसिल क्यों किए? क्योंकि चला इस सब को करने के लिए एक सेटिस्फैक्ट्री फी की जरूरत होगी, जो फीस हम लेंगे बच्चा से तभी ये सारा सेवा दे पाएंगे। इसकी सैलरी अप्रॉक्स जब तुम्हारा कंप्लीट हो जाएगा दो साल का पीरियड, तो इसकी एक सर्टेन सैलरी होगी जो तुम्हारा इंडियन रेलवे का दो गुना से भी ज्यादा होगा, इसकी फैसिलिटी तीन गुना से भी ज्यादा होगा रेलवे। तो लेकिन चला ये सब करने के लिए फीस चाहिए। बच्चा क्या सोचता है, बच्चा को लगता है सर फीस तो दिए दिए, सर गरीब हैं, सर नहीं हो पाएगा, सर बहुत दिक्कत है, हमरो ही बैच में ले लीजिए। तो चला ये ऐसे सिस्टम नहीं चलता है। सिस्टम चलाने के लिए एक सर्टेन अमाउंट की जरूरत होगी, तब इसमें क्वालिटी वाले लोग आ पाएंगे और वो क्वालिटी वाले लोग इसमें हंड्रेड परसेंट देंगे, तब बच्चों का रिजल्ट होगा, नहीं तो रिजल्ट नहीं होगा। हम बहुत चीज कल सोचे, हम सोचे कि जितना बच्चा लेंगे सबसे पचास पचास हजार का चेक ले लेंगे, पैसा नहीं लेंगे, और नौकरी हो जाएगा तो पचास हजार उसको देना पड़ जाएगा। हमको लग गया, हमको लगा ये तो बहुत आसान है, जी सर लाइए सर लिख देते हैं सर, ठीक ना। लेकिन चला ये होगा नहीं ना, उसमें भी एक सौ समस्या लाएगा। तो हमको चला देखो, अगर हम इस छोटे छोटे तुमको उतना दिन हम पटना में नहीं रहने देंगे, जो वैकेंसी आएगा उसी में डाल के निकाल देंगे, उतना दिन पटना में रहने की जरूरत नहीं है। पांच छह महीना में आओ, जो पहला वैकेंसी आएगा उसमें लेके चले जाओ। लेकिन ये होगा कैसे, इसके लिए चाहिए चला पैसा।
अच्छा जो जेन्युइन बात है वही हम तुमको बता रहे हैं। हम अच्छा चला, हम तो कर्जा थोड़े खेले हैं, कर्जा खेले हैं कि हमारा ये बैच के पैसा दिया हम पढ़ा रहे हैं। अरे हम तो कर्जा खाए हैं क्या? ऐसा है कभी तू हमारा पढ़ने में पांच सौ टका दे दिया था, या जो टीचर इसमें पढ़ाएंगे या जो टीम हम लगाएंगे वो तो कर्जा थोड़े खेले हैं, नहीं करेगा वो। नौकरी तुमको मिलेगा, वो मेहनत करेगा, उसके बदले उसको पैसा चाहिए। वो मेहनत करेगा, उसको क्या मिलना, उसको सिर्फ पैसा से मतलब है। तो एक सर्टेन अमाउंट अगर बच्चा देगा, हम ये सोचे अगर देगा तो हम ये पूरी व्यवस्था डेढ़ सौ बच्चा इतना को नहीं लेंगे, डेढ़ सौ से दो सौ बच्चा को छांट लेंगे। उसका प्रॉपर एक एग्जाम होगा, उसका प्रॉपर एक स्किल टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा, और तब ओकरा छांटेंगे, और तब वो बच्चा पे खेलेंगे हम अपना खेल। आज जो बच्चा मान लो उस इंटरव्यू में नहीं पास हो सका या वो बच्चा क्वालिफाई नहीं कर पाया, तो वो बच्चा को नेक्स्ट एग्जाम के लिए अपना वो प्रिपेयर करेगा, फिर अगले एग्जाम में वो आएगा। क्वेश्चन ऐसा रहेगा जिसको सब्जेक्ट मैटर से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट से लेना देना होगा। वैसा क्वेश्चन रहेगा जो थ्योरी आप नहीं भी पढ़े हैं तो क्वेश्चन आपसे बन जाएगा। तो ये सब चीज कल सोचे और लास्ट में पन्ना फाड़ के फेंक दिए, ठीक ना। अब इसमें से अगर छांटेंगे, चला ऐसा नहीं है सबको हम अलाउ कर देंगे, उसमें से 200 बच्चों को अलाउ करेंगे अप्रोक्स, 200 से 250 मान लो एक बैच में। अब वही 250 पे मेहनत करेंगे, खूब मेहनत करेंगे, तो चला इतना लंबा रहने, अब 700 सीट थोड़ा मामूली बुझा रहा है, 700 सीट चला बहुत है। मेरे पास ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में 2016 में वो बच्चा एगो सीट था, अमित नाम का लड़का था, एक वो सीट में उसका रिजल्ट हो गया, पूरा भारत में एगो सीट था, उसको ट्रेड में चला लगभग चौरासी नंबर था, जो पूरे भारत में सबसे ज्यादा था, उसी में उसका रिजल्ट हो गया था। सात सौ तो बहुत ज्यादा है, तो इसलिए फाइनली हम जो है चला इसको कैंसिल किए हैं। लेकिन इसको करने के लिए यही एक बात हो सकता है, अगर 200 बच्चे 100% रेगुलरिटी मेंटेन भी करेगा, क्योंकि छांट के बच्चा लेंगे, दूसरा बच्चा छांट के लेंगे, जब पढ़ने वाला होगा ओकरे लेंगे, अल बल लेंगे तो शुरू शुरू में पहला दिन आएगा, दूसरा दिन भाग जाएगा, तीसरा दिन फिर भाग जाएगा, फिर तीसरा दिन चौथा दिन पांच को और भाग जाएगा। तो 200 बच्चा इससे जो हम लेंगे चला, वो एकदम 100% क्रीम बच्चा होगा, जिसको बेसिक का नॉलेज है, जिसको लगता है कि हमको कुछ करना है, और उसका एक सर्टेन फीस लेंगे। हम भी पढ़ाएंगे, लेकिन 100% हम ही पढ़ाएंगे इसका कोई बात नहीं ना। हम वादा करते हैं कि 100% हम पढ़ाएंगे, लेकिन जब जब हमको समय मिलेगा तब तब हम अपना सब्जेक्ट जाके पढ़ाने की कोशिश करेंगे।
ठीक है? कोशिश करेंगे कि पढ़ाएँ, क्योंकि नहीं पढ़ाएँगे तो होगा। और चला इस बात की गारंटी है कि अगर हम 200 200 का बैच लेते हैं दो गो, तो 400 में कम से कम 300 बच्चा को हम वहाँ भेज देंगे, 100%। लेकिन उसका, उसके लिए जो प्रोसेस है इस पर तुम लोग एक बार सोच के हमको बताना अगला क्लास में, ठीक ना? आराम से सोचना। हम फीस लेंगे, फीस कितना लेंगे? अब तुम कहोगे एक हजार टका ले लीजिए सर, दो हजार नहीं होगा, ये संभव नहीं है। हाँ, लेकिन चला एक सर्टेन फीस लेकर के हम इस पूरे बैच में हम जो पैसा तुमसे लेंगे ना तो ही हमरा से हिसाब लेना, हमको नहीं चाहिए पैसा, लेकिन हम टीचर इतना लगा देंगे वो बैच में, इतना मास्टर लगा देंगे चला कि ओकरा हम रिजल्ट तक पहुँचा दें। हमको पैसा नहीं चाहिए, पैसा तुम्ही में से किसी को हम जमा कर देंगे, लेकिन मास्टर क्वालिटी वाला होगा तो उसको क्वालिटी पेमेंट करेंगे। जो महीना का पेमेंट होगा उस सब पेमेंट तुम ही लोग निकाल के दे देना, और जो बचेगा फिर अपना में बांट लेना, हमको पैसा का जरूरत नहीं है हमको, लेकिन रिजल्ट मिलेगा तो मेरा कोचिंग अपने आप चलने लगेगा। ये दो सौ बच्चा से नहीं कमाएँगे, लेकिन अगला पाँच हजार से कमा लेंगे। हमको इस बात से पैसा नहीं चाहिए, लेकिन क्वालिटी मेंटेन करने के लिए hundred percent rule regulation maintain करना होगा, तब जाके आपका काम होगा, नहीं तो नहीं होगा। और भी बहुत सारा रूल इसमें लगेगा कि भैया ये काम तुमको करना ही पड़ेगा, अगर आप नहीं करते हैं तो एक सर्टेन आपको, अ, फाइन जो है भरना पड़ेगा, उसका बहुत सारा रूल बनाएगा। नहीं तो ऐसे थोड़े पता चला दूसरा बच्चा ले लिए, अब मार्केट में हल्ला हो गया, अब तब बच्चा कोई आके पूछेगा है जी वो जो दूसरा बच्चा लिया था हुआ है कोई रिजल्ट के ना, तो चला बेइज्जत तो हम ना हो जाएँगे, तो वैसा घटिया काम नहीं करेंगे हम। जरा लेंगे तो ओकरा लिए, और चला सात सौ सीट में तो हमरा बस चले तो एको सीट हमने बचने नहीं। अगर हमारा सब बैच कैंसिल कर दे एगो सात सौ का बच्चा दे दे तो जे बच्चा जाएगा सब रिजल्ट लेके आए। ठीक है, एक बार सोच लो, फिर हमको अगले क्लास में बताना। एक अच्छी खासी फीस लेंगे, पहले बता देते हैं, मिनिमम का कोई माई बाप नहीं है। और आज से पहले न चला इतनी वैकेंसी कभी नहीं आई थी जितनी वैकेंसी अभी आई है। हाँ कर दें,